हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी और उत्तर प्रदेश पीसीएस में जो मुख्य परीक्षा में पत्र लेखन आता है उस पर शासनादेश क्या होता है, अध्यादेश क्या होता है, औपचारिक पत्र क्या होते हैं, अनौपचारिक पत्र क्या होते हैं, कार्यालयी पत्र क्या होते हैं और उसका प्रारूप कैसा होता है। ये मुख्य परीक्षा में बहुत महत्व रखता है, तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो प्रश्न है कि शासनादेश किसे कहते हैं। शासनादेश, इसको तोड़ने पे आपको पता चलेगा कि शासन का आदेश क्या होता है। तो सरकार द्वारा अधीनस्थ अधिकारियों को जो पत्र भेजे जाते हैं उनको शासनादेश कहते हैं, चाहे उनके द्वारा सरकार कोई विशिष्ट आदेश दे अथवा कोई सूचना दे। अब यहाँ पे एक ध्यान रखना है, शासनादेश में एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा कि शासनादेश ऊपर से आता है, आप नीचे से वापस नहीं कर सकते, मतलब ये एक दिशीय होता है। विभागाध्यक्षों, प्रमुख कार्यालयाध्यक्षों इत्यादि को भी शासनादेश पत्र जाते हैं, उनको परिपत्र शासनादेश कहते हैं। यानी यदि किसी प्रमुख को, किसी विभाग के प्रमुख को या किसी कार्यालय के प्रमुख को कोई पत्र आता है तो उसे परिपत्र शासनादेश कहते हैं, और बाकी यदि ऊपर से आता है अधीनस्थ अधिकारियों के लिए तो उसे हम शासनादेश कहते हैं। तो बेसिक अंतर तो यही समझ में आ जाना चाहिए कि परिपत्र शासनादेश और शासनादेश में क्या अंतर होता है। दूसरी चीज़, जब सरकार के द्वारा अधीनस्थ अधिकारियों को भेजा जाता है, इसका मतलब है एकल मार्गीय होता है, आप इसके लिए ऊपर दोबारा अपना प्रतिक्रिया नहीं भेज सकते। आदेश आया है कि इसको इम्प्लीमेंट करना है और हर जिलाधिकारी के पास जाता है या हर किसी अन्य पदाधिकारी के पास जाता है, तो उनका केवल इतना दायित्व होता है कि कार्यों का क्रियान्वयन करें और जो शासनादेश आया है उसका पालन करें। अब अगला है कि पत्र किसे कहते हैं। शासनादेश तो आप समझ गए, अब पत्र किसे कहते हैं। तो भारत सरकार या अन्य राज्य सरकार, न्यायालय, लोक सेवा आयोग, महालेखपाल, उत्तर प्रदेश तथा अन्य स्वाधीन और अर्ध स्वाधीन अधिकारियों को जो पत्र भेजे जाते हैं वह केवल सरकारी पत्र होते हैं, ना कि शासनादेश। अब यहाँ पर और शासनादेश में कन्फ्यूजन हो सकता है कि सर जब वही परिभाषा यहाँ लिखी हुई है जो शासनादेश में था, तो पत्र और शासनादेश अलग कैसे हुआ? दोस्तों, मैं आपको पहले ये बता दूं कि जो भी सरकारी पत्र होते हैं उनमें बेसिक ही अंतर होता है, बहुत अंतर नहीं होता है। लेकिन जो कि आप एक एज ए ऑफिसर बनने जा रहे हैं, आप समीक्षा अधिकारी या पीसीएस बनने जा रहे हैं, आपको इन बारीकियों का पता होना आवश्यक होता है। भारत सरकार, अन्य राज्य सरकार, न्यायालय, लोक सेवा आयोग, महालेखपाल यानी जो महालेखाकार होते हैं, उत्तर प्रदेश या अन्य स्वाधीन व अर्ध स्वाधीन अधिकारियों को जो पत्र भेजे जाते हैं वे केवल सरकारी पत्र होते हैं, न कि शासनादेश। अब शासनादेश शासन से आएगा और वो पूरे प्रांत या पूरे देश में लागू होगा। लेकिन पत्र जो है, आप एक एज डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं तो आप पत्र लिख सकते हैं जो है सब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को। आप सचिव हैं, आप पत्र लिख दे लिख सकते हैं किसी अधिकारी को, किसी जिलाधिकारी को। लेकिन शासनादेश केवल शासन के द्वारा, जैसे chief minister of Uttar Pradesh या प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत, जब इनके कार्यालय से कोई पत्र पूरे देश या प्रांत के लिए जाता है वो होता है शासनादेश। और पत्र एक वरिष्ठ अधिकारी किसी को अपने कनिष्ठ अधिकारी या अन्य पदाधिकारी को भेज सकता है, वो हो गया पत्र। तो ये बेसिक अंतर आपका शासनादेश और पत्र में होता है। अब यहाँ पे आता है सरकारी पत्र किसे कहते हैं। तो सरकारी कामकाज, एक बात ध्यान रखिएगा, आप लोगों ने पॉलिटी पढ़ा होगा और पॉलिटी में पढ़ा होगा सरकारी बिल और प्राइवेट बिल, यानी सरकारी बिल गैर सरकारी बिल, वो अलग बात हो गई। वहाँ पे सरकारी बिल उसे कहते हैं जो सरकार के मंत्री के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, और गैर सरकारी बिल उसे कहते हैं जो मंत्री नहीं है सरकार में लेकिन सांसद हैं, तो उसे गैर सरकारी या प्राइवेट बिल कहते हैं। लेकिन यहाँ पे वो अंतर थोड़ा अलग है। यहाँ सरकारी पत्र किसे कहते हैं, तो सरकारी कामकाज के अंतर्गत किसी कार्यालय में आधिकारिक तौर पर किसी कर्मचारी, सार्वजनिक उपक्रमों, निजी संगठनों तथा जनसाधारण को पत्र लिखे जाते हैं, ये सरकारी पत्र के श्रेणी में आते हैं। ध्यान रहे, शासनादेश में आपने देखा शासन के द्वारा आया हुआ आदेश है। पत्र में आपने देखा कि वरिष्ठ अधिकारियों के द्वारा कनिष्ठ को या अन्य किसी को या समकक्ष को भी लिखा जाता है, उसे पत्र कहते हैं। लेकिन सरकारी पत्र सरकारी कामकाज के अंतर्गत, काम क्या है, सरकारी कामकाज के यानी सार्वजनिक काम के लिए जो हो, सरकारी काम के कामकाज के अंतर्गत किसी कार्यालय में आधिकारिक तौर पर किसी कर्मचारी, सार्वजनिक उपक्रमों, निजी संगठनों तथा जनसाधारण को पत्र लिखे जाते हैं। ये सरकारी पत्र की श्रेणी में आते हैं। यानी कि इसमें जनसाधारण शामिल है, मतलब कोई भी शामिल है। वह पत्र सरकारी कामकाज का होना चाहिए, पत्र सार्वजनिक होना चाहिए। ऐसे काम जो सरकार से संबंधित हों उसके लिए जनसाधारण को भी पत्र लिखे जा सकते हैं, वो हो गया सरकारी पत्र। अब अगला बिंदु है कि अर्ध सरकारी पत्र किसे कहते हैं। सरकारी आपने देखा, शासनादेश आपने देखा, पत्र क्या होता है आपने देखा। अर्ध सरकारी पत्र किसे कहते हैं? यह विधिक पत्र नहीं होता है। सबसे पहला पॉइंट तो यही हो गया कि यह विधिक पत्र नहीं होता है और न इनके द्वारा कोई विधिक आदेश की सूचना दी जाती है। इसका प्रयोग उस समय किया जाता है जब किसी विशेष विषय पर अथवा ऐसे विषय पर जिसके संबंध में कार्रवाई में कोई विलंब न हो गया हो या कोई विलंब हो गया हो, किसी अधिकारी का व्यक्तिगत ध्यान दिलाने के लिए आवश्यकता प्रतीत होता हो, विभिन्न अधिकारियों के बीच ऐसे कार्य। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि ज़रूरी नहीं है कि हर काम अब शासन ही देखेगा। भाई आप वरिष्ठ पदाधिकारी हैं, आप सीनियर अधिकारी हैं, अब आप क्या देख पा रहे हैं कि कोई अधिकारी व्यक्तिगत तौर पर काम को टाल दिया है, आदेश आ चुका है, नियम विनियम बन चुके हैं, कार्यों का दायित्व सौंपा जा चुका है, लेकिन कोई अपनी व्यक्तिगत हित के लिए किसी कार्य में अलग व्यस्त होकर के उस कार्य को नज़रअंदाज किया गया है, तो उसके लिए यानी उसको जब लगता है वरिष्ठ पदाधिकारी को ये काम नहीं कर रहे हैं, थोड़ा विलंब हो रहा है, तो उनको जानकारी देने के लिए जब ऐसे आवश्यकता प्रतीत होती है तो विभिन्न अधिकारियों के बीच किसी विषय पर विचार विमर्श अथवा मत एवं सहमति की अभिव्यक्ति के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। केंद्रीय मंत्रियों अथवा राज्य मंत्रियों के बीच की पत्र व्यवहार इसी रूप में किया जाता है। यानी कि अगर वो जा कर के व्यक्तिगत कोई भी पदाधिकारी किसी से जाके ऐसे तो नहीं कहेगा भाई आपने काम क्यों नहीं किया, कीजिए इसको, लेकिन कह भी सकता है, यह अनौपचारिक उसके वार्ता होती है। लेकिन मान लीजिए कि एक वरिष्ठ अधिकारी है और कनिष्ठ अधिकारी से उसकी औपचारिक बातें होती हैं, अनौपचारिक बातें नहीं होती हैं, तो एक पत्र के माध्यम से उनको सूचित करेगा कि आप कार्यों को विलंब कर रहे हैं, अतः तेजी से कीजिए। तो जो ये सरकारी रिकॉर्ड के अंतर्गत तो नहीं आता है, लेकिन ये सरकारी पत्र भी नहीं होता है, इसी को अर्ध सरकारी पत्र के रूप में समझा जाता है।
अब है कार्यालयी आदेश क्या होते हैं। दोस्तों ये जो पाँच छः प्रकार हैं, इसी में से एक से दो प्रकार हर साल आता ही आता है। और मैंने पिछले दस साल के पेपर, पिछला हमारा अनुभव और जो प्रश्न पूछे जाने का उनका ट्रेंड है, जो सिलेबस है, उसके आधार पर मैंने पत्र लेखन से संबंधित जो पहले आदेश के या परिभाषाएं हैं उस पर फिर आगे मैं प्रारूप बताऊंगा और एक दो क्लासेस में और प्रारूप को दे करके कैसे पत्र लिखना है इसे हम कंप्लीट कर देंगे। आपका 20 से 25 नंबर कंप्लीट हो जाएगा। कार्यालयी आदेश किसे कहते हैं? किसी कार्यालय अथवा विभाग के सहयोगों के लिए किए गए कोई भी विशेष आदेश अथवा उससे संबंधित सूचनाएं देने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। सचिवालय के अधिष्ठान संबंधी विषयों जैसे कर्मचारियों की छुट्टी की स्वीकृति, पदोन्नति इत्यादि में इसका प्रयोग किया जाता है। तो कार्यालयी आदेश जो होता है वो कार्यालय अथवा विभाग के सहयोग के लिए कोई विशेष आदेश निकालने अथवा उससे संबंधित सूचनाएं देने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। सचिवालय के अधिष्ठान संबंधी विषयों या कोई प्रोग्राम होता है या कर्मचारियों की छुट्टी की स्वीकृति करनी है या पदोन्नति करनी है तो इसके लिए कार्यालय आदेश आता है और उसे ही कार्यालय आदेश कहा जाता है। अब दोस्तों उत्तर प्रदेश पीसीएस के मेंस एग्जाम में पूछा गया था कि प्रारूप लेखन क्या है और इसके शासकीय प्रारूप का वर्णन कीजिए, विवरण दीजिए। ये आया हुआ आयोग का प्रश्न है और उसी का प्रारूप मैंने आपको बना के दिया है। तो प्रारूप लेखन का आशय क्या है? सरकारी पत्र का वह कच्चा मसौदा जो किसी पत्र को अंतिम रूप देने से पहले तैयार किया जाता है वो प्रारूप लेखन है। अब ध्यान रहे, इसके पहले मैंने अभी आपको सरकारी पत्र की परिभाषा के बारे में चर्चा किया है कि सरकारी पत्र क्या होता है। ऐसा पत्र जिसका संबंध सरकारी कामकाज से हो, सरकारी सरकारी कार्यों से हो, वो सरकारी पत्र के अंतर्गत आता है। और सरकारी पत्र जो है वो सामान्य नागरिकों को भी सरकारी काम के लिए भेजा जा सकता है, सर्वसाधारण को भी वो सरकारी पत्र है। अब सरकारी पत्र लेखन, प्रारूप लेखन क्या होता है? तो जो पहले देखिए, ऐसा नहीं है कि जो हम लोग नॉर्मल लाइफ में क्या करते हैं, उठाए पेन कलम और एक पत्र लिख करके दे दिया मौसी के या नानी के किसी को, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे पहले ब्यौरा दिया जाता है, एक प्रारूप बनाया जाता है, हर कार्य करने का एक तरीका होता है। तो प्रारूप लेखन से संबंध है सरकारी पत्र का वह कच्चा मसौदा जो पत्र को अंतिम रूप देने के पहले तैयार किया जाता है। अब वो प्रारूप है कैसा?
अब देखिए, शासकीय पत्र का जो प्रारूप होता है उसमें सबसे पहले प्राप्तांक लिखना होता है। कई बार आपको जब कोई आदेश देना होता है तो उसकी क्रम संख्या आता है या कोई ऐसे पत्र संख्या नोटिस होता है, उसे हम प्राप्तांक में लिखते हैं। उसके बाद किस विभाग से भेजा गया है उस विभाग का नाम होगा, फिर भेजने वाले का नाम होगा, प्रेषक के तौर पर कि कौन भेज रहा है, लोकायुक्त भेज रहे हैं या अपर सचिव, निजी सचिव, अलाने फलाने जो भी हो, एक्स वाई जेड, वो लिखना है। उसके पश्चात लिखना है आपको आप किसको भेज रहे हैं, सेवा में लिखा लगा करके आप भेज सकते हैं जिसको भी आपको भेजना है। फिर आप क्या लिखेंगे, दाहिनी तरफ स्थान और दिनांक लिखेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण ऊपर के जो प्रारूप बन गए, फिर किस विषय पे आप किसी को पत्र लिखते हैं वो विषय लिखना जरूरी है। आपका पत्र किसी के हाथ में जाए और पत्र ले करके सबसे पहले ये जान ले ये पत्र किस विषय में है, ये बहुत आवश्यक होता है पत्र लेखन के प्रारूप में। आप विषय लिख दिए, जैसे मान लीजिए आपको किसी वश या कोई निर्देश तो प्राप्त हुआ है या किसी सरकार का किसी कोई ऐसा आदेश आया है, तो आप लिखेंगे कि समस्त पदाधिकारियों को या समस्त जिलाधिकारी को सूचित किया जाता है कि ये जो है मनरेगा को अच्छे से लागू करने का, या कोई भी एक ऐसा टॉपिक है आप दे दिए। अब कोई पदाधिकारी जो भी जिलाधिकारी या अन्य पदाधिकारी ने पढ़ा, देखा अच्छा ये प्रारूप आया है, ये पत्र आया है, मतलब इसमें मनरेगा से संबंधित बातें हैं। अब आप लिखना शुरू करेंगे, महोदय मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है। ध्यान रहे, निर्देश गलत होता है। निर्देश कोई देता है आपको कार्य करने का, और निदेश होता है सरकारी कार्यों को आगे बढ़ाने का। तो निर्देश और निदेश का भी अंतर समझिएगा। तब यहाँ पे आप लिखेंगे, महोदय मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि, अब आप अपनी बातों को कहते चलेंगे। एक बात और ध्यान रहे, आपके पास कितने बात हैं, एक बात है तो एक में कह दीजिए, अगर दूसरी बात है तो नहीं कि उसी में कामा लगाया लाइन में लगा दिए ना, एक पॉइंट ख़त्म, फिर दूसरा बिंदु पॉइंट टू लिख करके लिखेंगे, ये है पहला काम ये करने का, दूसरा काम ये करने का, तीसरा काम ये करने का। मतलब इस पत्र में तीन काम दिए गए तो तीन ऐसे होंगे, चार हैं तो चार हो लिखेंगे आप पॉइंट, तो पॉइंट डाल करके आपको बताने कौन कौन से काम हैं। उसके बाद में आपको लिख देना है भवदीय। अब भवदीय का मतलब ये नहीं कि नाम भी लिख दीजिए, भवदीय भी लिख दीजिए, सरकारी पत्र में भवदीय ही लिखा जाता है। उसके बाद में आपका जो हाबासा जो भी है विभाग से विभाग वो लिख करके फिर नाम लिख देंगे और पद नाम लिख देंगे।
उसके बाद फिर आप जाएंगे बाईं तरफ तो आपको संलग्न प्रतिलिपि, आप उसके साथ क्या-क्या किसको लगाना चाहते हैं, जैसे प्रतिलिपि निम्नलिखित सूचनार्थ है या आदेशार्थ है, प्रेषित है, तो किसके लिए है, उप जिलाधिकारी, जिलाधिकारी, समस्त पदाधिकारी, समस्त जिलाधिकारी, जिसको जिसको आप प्रेषित करना चाहते हैं उसको उसको नंबरिंग करके आप लिखते चले जाएंगे। और उसके बाद में आज्ञा से अपना हस्ताक्षर कर देंगे। जब आप हस्ताक्षर कर देंगे समझिए आपका प्रारूप तैयार हो गया। तो दोस्तों ये रहा आपका पत्र लेखन से संबंधित। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।